Hello everyone, welcome back to the channel once again, welcome back to another new video. आज मेरे सामने है Honda Hornet 2.0 and all new Bajaj Pulsar N250, जिसको अभी अभी बजाज ने लॉन्च किया है लेटेस्ट अपडेट्स के साथ। एंड यहाँ पर देखो होंडा की प्रीमियम नेकेड बाइक है एंड ये भी बजाज की प्रीमियम नेकेड बाइक है इस सेगमेंट में। तो यहाँ पर दोनों बाइक को आज हम लोग कंपेयर करेंगे डिटेल में। यहाँ पर देखो आप लोग सोच सकते हो कि 184 सीसी है एंड टू टू फोर्टी नाइन CC या फिर टू फिफ्टी सीसी बोल रहे इसको। तो सीसी का यहाँ पर इतना ज़्यादा डिफरेंस हो तो इन दोनों को कंपेयर करने का क्या मतलब है। यहाँ पर जो प्राइस पॉइंट है ना, बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है एंड काफ़ी सारे फीचर्स है जो यहाँ पर मैच करते हैं, दोनों में सिमिलर है। एंड जो मतलब टायर प्रोफाइल्स वगैरह ये भी सिमिलर, मतलब दोनों बाइक जो ना काफ़ी बल्कि है, ठीक है। तो एक यहाँ पर डाउट रह सकता है कि अगर ले तो कौन सा ले, माइलेज किसमें ज़्यादा आप लोगों को देखने को मिलता है, ठीक है, फीचर स्पेसिफिकेशन में कितना ज़्यादा डिफरेंस देखने को मिलेगा। डिटेल में बात करेंगे, एक एक चीज़ लेकर बात करेंगे आगे चलकर इस वीडियो में। बट इस वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले very special thanks to Leaders Honda Taratala and OSL Bajaj Thakurpukur for providing me this Bajaj Pulsar N two fifty and Leaders Honda Taratala for providing me this Honda Hornet two point O, ताकि मैं ये डिटेल वीडियो आप लोगों के लिए बना पाऊँ। अगर आप लोगों को होंडा या फिर बजाज की कोई भी बाइक देखना हो या फिर ख़रीदना हो एंड आप लोग कोलकाता या फिर आसपास के एरिया में रहते हो तो दोनों शोरूम्स का आप लोग ज़रूर से विजिट करना। सारे डिटेल्स आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो और भी कोई टाइम वेस्ट के बिना चलो इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं। सो, सबसे पहले स्टार्ट करते हैं यहाँ पर दोनों बाइक के लुक से। तो अगर अच्छे से देखें, मैं आप लोगों को एक हल्का सा वॉक अराउंड दे देता हूँ। दोनों बाइक यहाँ पर काफ़ी बल्कि है, ठीक है, एकदम बिग बाइक वाली फीलिंग मिल जाएगी देख के ही। देखो इस, इस टाइप में कुछ है N two fifty and Hornet तो आप लोगों ने देखा ही है बहुत बार। इसमें भी बल्कि सा टैंक मिल जाता है। और यहाँ पर जो टायर प्रोफाइल्स है ना, टायर प्रोफाइल दोनों में सिमिलर देखने को मिलता है। आ, दोनों में आप लोगों को फ्रंट में hundred ten by seventy seventeen inch tyre देखने को मिल जाएगा एंड रियर सेक्शन में one forty by seventy seventeen inch wheel देखने को मिल जाता है। कुछ इस टाइप में सेम है एकदम, हॉर्नेट में एंड n 250 में सेम देखने को मिलता है। यहाँ पर ब्रेकिंग सिस्टम अगर हम लोग देखें तो हॉर्नेट में थोड़ा सा डिसएडवांटेज है, इसमें आप लोग को सिंगल चैनल एबीएस देखने को मिलता है। डुअल डिस्क तो मिल जाता है बट यहाँ पर सिंगल चैनल एबीएस मिलता है। I think अभी के डेट में डुअल चैनल एबीएस होना बहुत ज़रूरी है, इसको अपडेट करना चाहिए बहुत जल्द से जल्द। इसमें आप लोगों को फ्रंट में 276 mm की पेटल डिस्क देखने को मिल जाएगी, ऐसे टाइप में कुछ निसिन के कैलिपर के साथ। एंड रेयर सेक्शन में भी निसिन के कैलिपर के साथ 220 mm की पेटल डिस्क देखने को मिल जाएगी। n 250 में अगर हम लोग आते हैं तो यहाँ पर रेयर सेक्शन में 230 mm की पेटल डिस्क देखने को मिल जाएगी ग्रेमिका के कैलिपर के साथ। बजाज के बाइक्स में आप लोगों को ग्रेमिका के कैलिपर देखने को मिलते हैं। फ्रंट में यहाँ पर 300 mm की पेटल डिस्क देखने को मिल जाएगी, सेम यहाँ पर भी ग्रेमिका का कैलिपर देखने को मिल जाएगा। एंड यहाँ पर देखो इसमें फ्रंट में 300 mm देखने को मिलता है, पीछे टू टू थर्टी एम एम। तो इसका जो डिस्क के साइज़ है थोड़ा सा ज़्यादा है हॉर्नेट के मुकाबले, तो ब्रेकिंग यहाँ पर बेटर होने वाला है। बाकी यहाँ पर अगर अगर हम लोग इंजन देखें ना, इंजन देखो यहाँ पर थोड़ा सा डिफरेंट देखने को मिलेगा। जैसे कि इसमें आप लोगों को 249 सीसी की इंजन देखने को मिल जाएगी, single cylinder S O H C air oil cooled engine. यहाँ पर ऑयल कूलर यूनिट भी मैं दिखा देता हूँ एक बार, ये भी काफ़ी ह्यूज है तो कूलिंग काफ़ी बढ़िया होने वाला है। बट यहाँ पर आप लोगों को कुछ ऐसा देखने को नहीं मिलता है, इसमें नॉर्मल एयर कूल्ड इंजन देखने को मिलता है। एंड ये 184 CC single cylinder S O H C F I powered engine है। पावर फिगर्स अगर हम लोग देखें, यहाँ पर हॉर्नेट प्रोड्यूस करती है एक 17.2 पी एस की मैक्स पावर एंड 16 एन एम की मैक्स टॉर्क, जबकि यहाँ पर अगर n 250 में देखें, ये प्रोड्यूस करती है एक 24.5 पी एस की मैक्स पावर एंड 21.5 एन एम की मैक्स टॉर्क। तो यहाँ पर देखो ऑब्वियसली सीसी ज़्यादा है, ठीक है, क्यूबिक कैपेसिटी ज़्यादा है, तो उसके हिसाब से पावर फिगर्स ज़्यादा हो गई, ठीक है, ये ऑब्वियस सब बात है। तो इसकी वजह से क्या होगा कि देखो यहाँ पर सीसी ज़्यादा है, क्या पावर ज़्यादा है, तो इसका माइलेज थोड़ा सा यहाँ पर कम होने वाला है, ये बेसिक सा बात है। बाकी यहाँ पर दोनों बाइक में आप लोगों को स्लीपर एंड एजिस क्लच के साथ इंजन देखने को मिलता है। एंड यहाँ पर देखो अभी इसमें भी यूएसडी फॉर्क ऐड कर दिया बजाज ने, इस टाइप का कुछ 37 mm के यूएसडी फॉर्क देखने को मिल जाएंगे। एंड ये एंड्योरेंस ब्रांड का है, आप लोग को दिख रहा होगा यहाँ पर छोटा सा लिखा हुआ है ब्रांडिंग। एंड अगर इसमें देखें, इसमें भी गोल्ड एनोडाइज्ड यूएसडी फॉक्स देखने को मिल जाएंगे। एंड ये शोआ के तरफ से है, यहाँ पर देखो छोटा सा ब्रांडिंग देखने को मिलता है। ये भी 37 mm के आते हैं, सेम है, दोनों का साइज़ आप लोग को सेम देखने को मिल जाएगा। रेयर सेक्शन में दोनों में आप लोग को गैस चार्ज देखने को नहीं मिलता है, नॉर्मल एडजस्टेबल मोनोशॉकर देखने को मिल जाएगा। इसमें भी कुछ ऐसे टाइप का ही देखने को मिलता है, एडजस्टेबल है, बट इसमें कुछ गैस चार्जिंग वगैरह देखने को नहीं मिलता है। यहाँ पर सीट हाइट अगर देखें ना तो हॉर्नेट में यहाँ पर 795 mm की सीट हाइट देखने को मिल जाएगी, जबकि यहाँ पर n 250 में 800 mm की सीट हाइट है। अभी थोड़ी देर में मैं आप लोगों को बैठ कर भी दिखाता हूँ कि कैसे क्या फील है। टैंक कैपेसिटी यहाँ पर 14 लीटर्स ऑफ टैंक कैपेसिटी मिलता है n 250 में, थोड़ा सा एडवांटेज मिलता है यहाँ पर एक्स्ट्रा जो टैंक कैपेसिटी है, यहाँ पर 12 लीटर्स ऑफ टैंक कैपेसिटी मिलता है। तो अभी दोनों बाइक को स्टार्ट करते हैं, स्टार्ट करके मैं आप लोगों को एक बार एग्जॉस्ट नोट सुना देता हूँ एंड उसके बाद बाकी चीज़ें लेकर बातें करते हैं। हल्का सा रेफ करते हैं इसको। तो ये था hornet 2.0। अभी स्टार्ट करते हैं n 250, जिसमें डुअल बैरल एग्जॉस्ट देखने को मिलता है, इस टाइप का कुछ।
तो यहाँ पर I don't think मुझे कुछ कहने की ज़रूरत है। यहाँ पर n 250 जो है काफ़ी ज़्यादा लाउड है एंड हॉर्नेट जो है थोड़ी सी यहाँ पर साइलेंट नेचर की बाइक है। बाकी यहाँ पर अगर और भी डिफरेंसेस हम लोग देखें ना, यहाँ पर हॉर्नेट में आप लोगों को कोई भी कनेक्टिविटी फीचर अभी देखने को नहीं मिलता है एंड कनेक्टिविटी नहीं तो obviously turn by turn navigation वगैरह कुछ यहाँ पर अवेलेबल नहीं है। बट यहाँ पर बजाज ने इसमें डिजिटल मीटर तो ऐड किया ही है, उसके साथ साथ इसमें अभी आप लोगों को कनेक्टिविटी फीचर मिल जाता है and turn by turn navigation और भी कॉल एसएमएस अलर्ट वगैरह सारा कुछ आप लोगों को फैसिलिटी इसमें भी मिल जाएगा। सो, यहाँ पर 795 mm की सीट हाइट है एंड बैठ कर दिखाता हूँ मैं आप लोगों को कैसा क्या है नहीं है। मेरा हाइट यहाँ पर देखो पाँच फीट दस है और एकदम रिलैक्स मैं बैठ पा रहा हूँ, यहाँ पर कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। फ्लैट फुट तो रह ही रहा है, मेरा पैर फोल्ड भी रह रहा है यहाँ पर, ठीक है। मतलब बहुत ज़्यादा यहाँ पर देखो कंफर्टेबल पॉस्चर है, मतलब आप अगर पाँच फीट दो के भी हो ना तो ईजिली इस बाइक को चला पाओगे। एंड 142 किलो ओनली इसकी वेट है, कम्प्लीटली फाइबर बिल्ट आप लोगों को देखने को मिलता है, टैंक वैंक सब कुछ यहाँ पर फाइबर है, तो इसकी वजह से भी काफ़ी लाइट वेट है। बट लाइट वेट होने का मतलब ऐसा नहीं है कि इसका क्वालिटी ख़राब है, ठीक है, काफ़ी क्वालिटी मतलब बेटर है इसका, फिट एंड फिनिश वगैरह काफ़ी सॉलिड है इसमें। अगर पॉस्चर देखें ना तो हैंडल भी काफ़ी वाइड है एंड थोड़ा सा रेस्ट भी है। तो देखो मैं एकदम स्ट्रेट भी बैठ सकता हूँ और अगर मैं चाहूँ तो ऐसे करके एग्रेसिव भी चला सकता हूँ, हल्का सा झुक के, ठीक है। और अगर सीट की बात करें तो सीट यहाँ पर अभी तो मुझे हल्का सा ऐसे स्टिफ फील हो रहा है, बट चलाते टाइम थोड़ा अलग हो भी सकता है, तो वो तो जब मैं राइड करूँगा इसको उस टाइम पे मैं आप लोगों को डिटेल में बता पाऊँगा। एंड इसका जो पिलियन सीट है ना, पिलियन सीट भी काफ़ी स्पेशियस है यहाँ पर, तो आप अगर किसी को भी मतलब ऐसे बिठा रहे हो घर पे, ठीक है, फैमिली मेम्बर किसी को भी, तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। एंड सीट पिलियन सीट जो है बहुत ज़्यादा मतलब हाइट पे भी नहीं है, एकदम ठीक ठाक है, प्रॉपर है। तो अभी n 250 में बैठ कर मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कि कैसा क्या है नहीं है। पाँच एम एम आप लोगों को इसमें ज़्यादा देखने को मिलता है सीट हाइट, 800 mm की सीट हाइट है। एंड इसका भी जो पिलियन सीट है ना, देखो बहुत ज़्यादा यहाँ पर हाइट पे नहीं है, मतलब स्प्लिट सीट है, बट यहाँ पर वो सिंगल सीट का जो फ्लो है वो मेंटेन्ड है यहाँ पर। तो इसमें मैं आप लोगों को बैठ कर दिखाता हूँ। वैसे सीट का जो मतलब कुशनिंग है उससे तो थोड़ा सा मुझे सॉफ्ट लग रहा है यहाँ पर, एंड सॉफ्ट है भी, ठीक है, लिटरली उससे थोड़ा सा सॉफ्ट है। एंड यहाँ पर देखो पाँच एम एम ज़्यादा है तो वो फील हो रहा है मुझे, बैठते फील हो रहा है। एंड सबसे मेन चीज़ 164 किलो की जो मतलब इसकी वेट है ना, वो बैठते ही मुझे यहाँ पर फील हुआ। एंड होना भी चाहिए क्योंकि ये कंप्लीट फाइबर बिल्ट नहीं है, इसका टैंक वैंक जो है ना ये मेटल टैंक है। एंड ऑब्वियसली यहाँ पर देखो 250 सीसी है, उससे यहाँ पर मतलब कैपेसिटी ज़्यादा है, तो इंजन का भी एक वेट रहता है यहाँ पर, ठीक है, ऐसा कुछ है। एंड अगर पॉस्चर की बात करें तो इसमें ना इसका पॉस्चर जो है बार हैंडल है बट इसमें हल्का सा वो क्लिप ऑन वाली आप लोगों को पॉस्चर मिल जाएगी। आप लोग देख सकते हो यहाँ पर इसका जो पोजीशनिंग है, बार का पोजीशनिंग है, बार का पोजीशनिंग कुछ इस तरीके से है, ऐसे सामने की तरफ है, ठीक है। तो इससे ना आप लोग आप लोग जब चलाओगे तो ऐसा फील होगा कि आप लोग क्लिप ऑन पकड़े हुए हैं। एंड आप मेरा बैग भी देख सकते हो, मैं कंप्लीट यहाँ पर स्ट्रेट होकर नहीं बैठ सकता हूँ, मतलब बहुत ज़्यादा आगे जाके बैठने पर हो पाएगा, लेकिन अगर ये कंफर्टेबल पॉस्चर है, ये एकदम सेंटर पे बैठा हुआ मैं सीट के, यहाँ पर बैठने से हल्का सा झुक कर चलाना पड़ेगा, मतलब स्टैंड थोड़ा सा एग्रेसिव है, कहने का मतलब यही है। बाकी आप लोग इसमें भी फैमिली को बिठाओ, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। सीट यहाँ पर काफ़ी स्पेशियस है एंड ये सीट भी सॉफ्ट है। और सीट का टेक्सचर गाइस, ये चीज़ मुझे काफ़ी अच्छा लगता है। एन सीरीज़ के मतलब 150 बोलो, 160 बोलो, 250 बोलो, तीनों में आप लोग को ये चीज़ देखने को मिलता है। इसका जो टेक्सचर होता है ना ये अलग ही होता है, इसकी वजह से काफ़ी ग्रिप मिल जाता है, ठीक है। ये काफ़ी बढ़िया चीज़ है। बाकी इसको भी आप लोग अगर पाँच फीट दो चार के हो तो इसको भी चला सकते हैं, ऐसे कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट क्योंकि थोड़ा सा मतलब हैवी है ना, तो क्या हो सकता है कि बाई चांस टिपटो वगैरह होने से थोड़ा प्रॉब्लम हो सकता है, तो वो थोड़ा आप लोग को टेस्ट राइड वगैरह करके देख लेना पड़ेगा वो चीज़। दोनों बाइक की अगर ग्राउंड क्लियरेंस देखें तो बहुत ज़्यादा आप लोग को डिफरेंस यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगा। इसकी ग्राउंड क्लियरेंस है 167 mm, उसकी ग्राउंड क्लियरेंस है 165 mm एंड 160 के ऊपर अगर ग्राउंड क्लियरेंस हो ना तो हमारे इंडियन रोड्स के लिए एकदम सही है, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। दोनों बाइक में आप लोगों को अंडर मतलब जो बेली पैन होता है ना, ऐसे टाइप में कुछ देखने को मिल जाएगा, इंजन गार्ड बोल लो इस टाइप का कुछ। एंड ये भी कम्प्लीटली फाइबर है। एंड यहाँ पर भी आप लोग को ऐसे टाइप में कुछ देखने को मिलते हैं, ये भी फाइबर है बट इसका साइज़ जो है ना थोड़ा सा बड़ा है, ज़्यादा आप लोग को मतलब इंजन को ज़्यादा प्रोटेक्ट करेगी ये वाला, ठीक है। अभी मैं आप लोगों को दोनों बाइक के मीटर्स दिखा देता हूँ कैसे क्या है नहीं है। देखो यहाँ पर हॉर्नेट में तो एकदम सिंपल सा मीटर देखने को मिलता है। एंड यहाँ पर मीटर दिखाने से भी पहले मैं आप लोगों को की दिखा देता हूँ। इसमें आप लोगों को होंडा के बैजिंग के साथ इस टाइप का कुछ नॉर्मल से की देखने को मिलता है, वेव की नहीं है। एंड पोजीशन कुछ यहाँ पर है टैंक में। एंड जैसे हम लोग इसको ऑन करते हैं, ऑन करते ही आप लोग को इस टाइप का एक कॉम्पैक्ट सा मीटर देखने को मिलेगा। एंड आप लोग इंडिकेटर्स देख सकते हो यहाँ पर मीटर से ही एकदम निकला हुआ है, ठीक है। और इस टाइप का कॉम्पैक्ट सा मीटर है, tachometer, speedometer, trip information, clock, fuel gauge, gear position indicator. And यहाँ पर जो भी वार्निंग लाइट्स है, स्टैंड अलार्म बोल लो, high beam, low beam, ABS, neutral, ठीक है, सारा कुछ आप लोग को नीचे छोटा सा यहाँ पर एक पैनल है, यहाँ पर देखने को मिल जाता है। एंड यहाँ पर दो बटन मिलते हैं, इससे आप लोग कंट्रोल कर सकते हो। अगर स्विच गियर देखें हम लोग तो इस साइड में आप लोग को कटआउट स्विच, हैजार्ड का स्विच एंड यहाँ पर सेल्फ का स्विच देखने को मिल जाता है। इस साइड में high beam, low beam, turn signals and ये हॉर्न है। और यहाँ पर आप लोग को पास मिल जाता है। और इसके जो ग्रिप्स वगैरह के क्वालिटी है ना काफ़ी बढ़िया है। और सबसे मेन चीज़ क्योंकि स्लीपर एंड एसिस क्लच है तो क्लच काफ़ी लाइट होता है, ठीक है। और होंडा में देखो, मैं जब भी होंडा का बाइक चलाता हूँ या फिर रिव्यू करता हूँ, मैंने हमेशा ये चीज़ बोला है कि होंडा के जो मतलब होंडा का जो क्लच का क्वालिटी होता है ना काफ़ी बढ़िया होता है। स्लीपर एंड एसिस क्लच अगर ना भी रहे ना तब भी होंडा का क्लच काफ़ी लाइट होता है पहले से। मैं खुद होंडा चलाता हूँ तो मुझे ये चीज़ काफ़ी एक्सपीरियंस है। अगर अभी हम लोग यहाँ पर देखें n 250 में, एकदम ब्रांड न्यू मीटर देखने को मिलता है। और इसमें देखो जैसे हम लोग इसको ऑन करते हैं ना, ऑफ करके मैं आप लोगों को ऑन करके दिखाता हूँ। जैसे ऑन करते हैं यहाँ पर देखो एक आप लोगों को देखने को मिलेगा, तो टर्न बाय टर्न नेविगेशन बोल लो, कॉल एसएमएस अलर्ट बोल लो, सारा कुछ देखने को मिल जाता है। एंड इसको अगर किल स्विच को ऑन करना पड़ेगा, यहाँ पर गियर पोजीशन इंडिकेटर और वार्निंग लाइट्स आप लोगों को लेफ्ट एंड राइट में देखने को मिलता है। एंड यहाँ पर एक नया चीज़ आप लोगों को देखने को मिलेगा, ये देखो टीसी करके, तो ट्रैक्शन कंट्रोल भी इस बाइक में दे दिया है। एंड ट्रैक्शन कंट्रोल को आप लोग ऑन ऑफ भी कर सकते हो। इसमें तीन मोड देखने को मिल जाएंगे आप लोगों को, ठीक है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो रोड लिखा हुआ है। यहाँ पर जो ये बटन है ना, इसको अगर हम लोग डबल क्लिक करें, इसको अगर डबल क्लिक करें, ये देखो ये रेन हो गई। एंड फिर से अगर डबल क्लिक करें, ये रोड, रेन, ये ऑफ रोड, तो तीन मोड्स यहाँ पर आप लोग को देखने को मिल जाएंगे। बाकी इसको अगर ऐसे सिंगल क्लिक करें तो आप लोग मीटर को कंट्रोल कर सकते हो। यहाँ पर देखो enter warnings, settings, instantaneous fuel economy, average fuel economy. इस साइड में भी आप लोग देखो ट्रिप इन्फॉर्मेशन वगैरह ये भी चेंज हो रहा है, ओडोमीटर, ठीक है। बाकी यहाँ पर फ्यूल गॉज, टैकोमीटर, ठीक है, ये सारा कुछ आप लोग को देखने को मिल जाएगा। साइड स्टैंड अलार्म वगैरह यहाँ पर, तो मीटर तो काफ़ी एडवांस है। एंड यहाँ पर आप लोग को एक छोटा सा चार्जिंग पोर्ट भी देखने को मिल जाता है। तो ऐसा टाइप का कुछ आप लोग को हॉर्नेट में देखने को नहीं मिलता। मतलब हॉर्नेट में ना एकदम सिंपल बाइक है, चार्जिंग पोर्ट बोल लो और इतना कुछ मतलब एक्स्ट्रा फीचर्स, ट्रैक्शन कंट्रोल वगैरह कुछ देखने को नहीं मिलता। एंड स्विच गियर अगर देखें हम लोग यहाँ पर, इस साइड में आप लोग को कटआउट स्विच, ये हेडलाइट ऑन ऑफ करने का स्विच, यहाँ पर सेल्फ का स्विच। एंड इस साइड में आप लोग को ये जो बटन है ये मैं बता दिया आप लोग को मीटर को कंट्रोल कर सकते हो इससे। एंड यहाँ पर आप लोग को एक स्विच में ही high beam, low beam and pass का स्विच मिल जाता है। और यहाँ पर टर्न सिग्नल्स एंड ये हॉर्न है। बाकी यहाँ पर पल्सर का एक थ्री डी एम्बलम देखने को मिल जाता है इस टाइप में कुछ। अभी अगर दोनों बाइक की लाइट्स देखें ना, दोनों बाइक में देखो यहाँ पर कंप्लीटली एलईडी सेटअप मिलता है। कुछ भी आप लोगों को हैलोजन बल्ब यहाँ पर कुछ देखने को नहीं मिलेगा। अगर स्टार्ट करें यहाँ पर n 250 से, यहाँ पर पहले मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ, यहाँ पर छोटे छोटे दो डीआरएल मिल जाएंगे एंड प्रोजेक्टर हेडलैम्प देखने को मिल जाएगा जो मेन हेडलैम्प है। अगर इसको ऑन करें उससे पहले मैं आप लोगों को एक बार चाबी भी दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप लोगों को वेव की मिलता है बजाज के लोगों के साथ कुछ इस टाइप में, ठीक है। और इसको जैसे हम लोग ऑन करते हैं, चाबी को जैसे ऑन करते हैं, डीआरएल जलते हुए दिख जाएंगे आप लोगों को। एंड यहाँ पर जैसे हम लोग इसको स्टार्ट करते हैं, स्टार्ट करने के बाद भी यहाँ पर देखो हेडलाइट जलते हुए नहीं दिखेगा क्योंकि हेडलाइट ऑन ऑफ का एक अलग सा स्विच है। तो जैसे ही ऑन करते हैं ये देखो, और इसको अगर हाई बीम लो बीम करें ये देखो ऐसे टाइप में कुछ है। एंड प्रोजेक्टर का जो थ्रो है अभी दिन है, ठीक है, दिन के टाइम में भी इतना है तो I guess रात के टाइम में भी बढ़िया होगा। एंड हम लोग एक नाइट राइड भी करेंगे ताकि मैं आप लोगों को अच्छे से दिखा पाऊँ कि कैसा क्या है नहीं है। एंड इसमें आप लोगों को हैज़र्ड नहीं मिलता है, बाकी आप लोगों को hornet 2.0 में हैज़र्ड मिल जाता है। ये एक मतलब एक्स्ट्रा फीचर बोल लो या फिर कुछ। एंड इसको अगर हम लोग ऑन करें, इसको जैसे ही ऑन करते हैं, ये देखो इसको जैसे ऑन करते हैं यहाँ पर डीआरएल आप लोगों को दिख जाएंगे। एंड लिटरली गाइस मैं ऑनेस्ट एक चीज़ बता रहा हूँ, मुझे पता नहीं होंडा का जो मतलब लेटेस्ट अभी बाइक्स है ना, इसमें आई थिंक लाइट का पावर और थोड़ा सा बेटर हो सकता है।
इसको जैसे ऑन करते हैं ये मेन हेडलैम्प आप लोगों को दिख जाएगा। एंड अगर इसको हाई बीम करें, ये देखो, तो लाइट का थ्रो तो मेरे हिसाब से यहाँ पर इम्प्रूव होना चाहिए, ठीक है। सो, यहाँ पर अगर दोनों बाइक की प्राइस देखें ना, इसके लिए आप लोगों को one lakh sixty six thousand and इसके लिए आप लोगों को one lakh seventy five to eighty thousand के बीच में पे करना होगा ऑन रोड। सो यहाँ पर देखो एक दस पंद्रह हज़ार का डिफरेंस है। तो आप लोग जो एक्स्ट्रा पे कर रहे हो ना गाइस, यहाँ पर एक्स्ट्रा पे करके आप लोगों को एक्स्ट्रा चीज़ें भी मिल रही है। जैसे इसमें देखो थोड़ा सा हाई सीसी है एंड आप लोगों को एक्स्ट्रा पावर मिल जा रहा है, उसके साथ साथ dual channel ABS, traction control सारा कुछ मिल जाता है। डिस्क ब्रेक के जो साइज़ है वो भी इसके मुकाबले इसमें बड़े मिल जाते हैं। तो ये सब चीज़ें देखो आजकल के डेट पे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मतलब मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि टू फिफ्टी सी सी है, वन एट्टी सी सी है तो वन एट्टी सी सी में ये सब क्या ज़रूरत है। वन सिक्सटी सी सी भी अगर होना तो डुअल चैनल एबीएस देना भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इंडिया में गाइस सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है सेफ्टी, क्योंकि हमारे रोड कंडीशंस के हिसाब से मैं कह रहा हूँ। बाकी यहाँ पर देखो इसमें आप लोगों को ब्लूटूथ कनेक्टिविटी वगैरह सारा कुछ मिल जा रहा है, तो आप लोग जो एक्स्ट्रा पे कर रहे हो आई थिंक लेजिट है एकदम, ठीक है, एकदम वैलिड है पॉइंट। ऐसा नहीं है कि आप लोग जो पंद्रह हज़ार ऐसे एक्स्ट्रा पे कर रहे हो उसके अगेंस्ट में आप लोगों को कुछ नहीं मिल रहा है, बहुत सारी चीज़ें मिल जा रहे हैं, एक्स्ट्रा पावर मिल जा रहा है, फ्यूल टैंक कैपेसिटी वगैरह ज़्यादा है यहाँ पर। बाकी बिल्ड क्वालिटी देखें ना, बिल्ड क्वालिटी दोनों बाइक की बढ़िया है, ऐसा मैं नहीं कहूँगा कि बजाज के बिल्ड क्वालिटी ख़राब है या फिर कुछ, इसका भी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी बढ़िया। तो ये था गाइस एक detail comparison video Honda Hornet 2.0 and N two fifty के बीच में। आई होप कि मैंने सारे पॉइंट्स कवर कर लिए। अगर आप लोगों को लगता है कि कोई भी पॉइंट मैं मिस किया हूँ तो आप लोग कमेंट करना, मैं आंसर ज़रूर दूंगा। इस वीडियो को करते हैं यहीं पर एंड। अगर वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक कर देना, चैनल पर नया हो तो सब्सक्राइब जरूर करना। ऐसे कंटेंट आप लोगों को मिलते रहेंगे। नेक्स्ट वीडियो ज़रूर से देखना, प्रॉब्ली नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों को राइट कंपैरिजन देखने को मिलेगा दोनों बाइक का। सो, मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो के साथ। Till then take care, be safe and keep riding hard guys. चलो बाय बाय।